बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, मैं हूं आपका बायोलॉजी ट्यूटर सर उबैदुर रहमान बेग। आज जो हमने एसएलओ कवर करना है वो है explain plant physiology in terms of the structure of organs and their roles. तो हम आज के एसएलओ में प्लांट की फिजियोलॉजी पढ़ेंगे और इसमें देखेंगे कि कौन से ऑर्गन्स हैं और उनका रोल क्या है। मैं चाहता हूं कि हम डायरेक्ट लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आइए एक थ्री डी डायग्राम के थ्रू प्लांट के स्ट्रक्चर को डिटेल में हम एनालाइज करते हैं और देखते हैं कि इनमें आपके पास क्या-क्या ऑर्गन क्या-क्या रोल प्ले कर रहे हैं। तो ये देखिए आपके पास कुछ इस तरह से एक थ्री डी डायग्राम आ रही है प्लांट की, जिसमें हम देख रहे हैं हमारे पास प्लांट के मेजर ऑर्गन्स हैं। डाउन साइड पे आपको रूट्स नजर आ रही हैं, यहां से ऊपर आपके पास सेंटर में एक स्ट्रक्चर आ रहा है which is stem, और इसके साथ साइड पे ब्रांचेस में आपके पास डिफरेंट ऑर्गन्स मौजूद हैं। रूट्स को हम डिटेल देखें तो ये देखो आपके पास एक सेंटर के अंदर एक मेन थिक रूट आ रही है और जबकि इसके साथ बहुत सारी ब्रांचेस हैं। ये क्या स्ट्रक्चर्स हैं हम आगे डिटेल इन्हें देखेंगे। फिर आप देखते हैं आपके पास स्टेम आता है। स्टेम के अंदर अगर आप देखो तो आपके पास ये एक प्लेन रीजन है जिसकी साइड पे कोई ब्रांच नहीं है, इसका क्या नाम है। और फिर स्टेम का एक वो हिस्सा आ रहा है जहां पे आपको साइड्स पे स्टेम से ब्रांचेस निकलती हुई नजर आ रही हैं, इस रीजन का एक अलग काम है। इसी तरह इनका फंक्शन क्या है हम जैसे जैसे आगे स्टडी करेंगे तो हम देखेंगे। ये देखें लीफ जो है अगर आप गौर करें तो आपको ये एक ब्रॉड सा स्ट्रक्चर नजर आ रहा है अपसाइड डाउन, और इनके अंदर अगर आप देखें आपको सेंटर के अंदर एक मेन लाइन नजर आ रही है और इस सेंटर वाली मेन लाइन से ब्रांच से आपके पास डिफरेंट ब्रांचेस आ रही हैं। ये क्या स्ट्रक्चर्स हैं, लीफ के अंदर क्या काम हो रहा है और कैसे हो रहा है, ये सब हमने आगे डिटेल में स्टडी करना है। तो बच्चों वापस आते हैं हम अपने आज के लेक्चर की तरफ। जो Knowledge हमने एक्सट्रैक्ट किया है अपने आज के एसएलओ से वो है plant physiology, structures and roles of different plant organs. अगर हम देखें कि प्लांट के अंदर प्राइमरीली कौन से मेजर ऑर्गन्स हमें नजर आते हैं या मौजूद होते हैं तो आपको पता लगेगा इनमें आपके पास सबसे पहले रूट्स हैं। रूट्स के ऊपर आपको स्टेम नजर आएगा और स्टेम के साथ आप देखेंगे कि आपके पास लीव्स हैं और लीफ के साथ आपके पास फ्लावर्स अटैच होते हैं। वन बाय वन हर ऑर्गन को हम डिटेल से उनका स्ट्रक्चर और इनका फंक्शन स्टडी करते हैं। रूट्स की अगर हम बात करें तो हमें पता है कि रूट्स जो हैं ये आपके पास प्लांट का अंडरग्राउंड पार्ट होते हैं। ये आपको सरफेस पे नजर नहीं आ रहे होते, ये जमीन के नीचे की तरफ मौजूद होते हैं। अब जब आप रूट देखते हैं तो आपको आइडिया होता है कि प्लांट्स के अंदर सभी प्लांट्स की रूट्स एक जैसी दिखने में नजर नहीं आ रही होती। उसकी वजह यह है कि आपके पास रूट्स भी आगे से दो तरह की हैं। एक आपके पास टैप रूट है। टैप रूट कौन सी होती है, ये देखें, ये जो आपके पास सेंटर में एक सिंगल रूट नजर आ रही है जो मेन डोमिनेंट रूट है, इसे आप बोलते हैं टैप रूट। और इसके साथ हम देखते हैं इनकी छोटी-छोटी ब्रांचेस भी निकली होती हैं जो इसका सरफेस एरिया बढ़ा रही होती हैं, एब्जॉर्प्शन बढ़ाने में हेल्प कर रही होती हैं। दूसरी आप टाइप देखते हैं, ये देखें, जहां पे आप देख रहे हैं कि आपके पास इस तरह से कोई सिंगल डोमिनेंट मेन रूट नहीं है, बल्कि आपके पास रूट्स की डिफरेंट ब्रांचेस हैं और ऑलमोस्ट हर ब्रांच आपको एक इक्वल साइज की नजर आ रही है। इस तरह की रूट्स को हम फाइब्रस रूट्स का नाम देते हैं। ठीक हो गया। अब हम आते हैं अपनी एनिमेशन की तरफ और वहां देखते हैं इनके फंक्शंस क्या हैं और इनका स्ट्रक्चर हमें कैसा नजर आ रहा होता है। ये देखें, यहां पे आपके पास जो हमारे पास थ्री डी डायग्राम है, ये आपके पास बच्चों टैप रूट की है और इस टैप रूट के साथ देखो तो आपके पास डिफरेंट लेटरल रूट्स नजर आ रही हैं। करती क्या है रूट्स? रूट्स का मेन काम होता है कि ये प्लांट को सॉइल की सरफेस के साथ अटैच करते हैं, फिक्स करते हैं और वहां से इसकी ग्रोथ में अपना रोल प्ले कर रहे हैं। ग्रोथ कैसे करवा रही हैं? रूट्स जो है इसके आप सेंटर में देखते हैं, टिप की तरफ आपको एक स्पेशल स्ट्रक्चर नजर आता है जिसे हम मेरिस्टेमेटिक टिश्यू का नाम देते हैं। ये मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज डिवाइड करके रूट को ग्रो कर रहे होते हैं और इसकी सराउंडिंग में जाइलम और फ्लोइम होते हैं जो एब्जॉर्प्शन करवाते हैं पानी और मिनरल्स की। कहां से? ये देखें, ये जो ग्रीन डॉट्स हैं ये आपको सॉइल वाले एरिया में नजर आ रहे हैं। यहां से रूट की एक टिप निकल रही है, रूट हेयर, जो सॉइल में मौजूद पानी को और मिनरल्स को एब्जॉर्ब करके रूट में मौजूद जाइलम तक लेकर आ रहे हैं। और ये जो जाइलम है यहां से फिर पानी जो है वो रूट की जाइलम से होता हुआ लीफ तक आ रहा होता है। टाइप्स देखें तो यहां एक आपके पास टैप रूट है, मेन रूट जो डोमिनेट है, और दूसरी तरफ आप लोग देख रहे हैं आपके पास मल्टीपल ब्रांचेस नजर आ रही हैं। ये देखें, ये आपके पास फाइब्रस रूट्स हैं। तो आप लोगों ने बच्चों देखा कि किस तरह से रूट्स जो हैं इनकी डिफरेंट टाइप्स इन्हें प्लांट को एंकर करने में हेल्प कर रही हैं। दूसरा काम वाटर और मिनरल्स की एब्जॉर्प्शन में इनका रोल है, और समटाइम्स हम देखते हैं कि कुछ रूट्स ऐसी भी हैं जहां पे प्लांट्स फूड भी स्टोर कर रहे होते हैं।
नेक्स्ट अगर हम ऑर्गन देखें तो हमारा नेक्स्ट ऑर्गन जो है वो स्टेम है। अब स्टेम जो है ये आपके पास रूट से सरफेस की तरफ ग्रो करता हुआ एक स्ट्रक्चर है जिसका सपोर्टिव रोल होता है। स्टेम क्या कर रहा होता है, ये प्लांट के ऊपर मौजूद जो डिफरेंट स्ट्रक्चर्स हैं, लीव्स, फ्लावर्स और फ्रूट्स, इनको सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा होता है। लेकिन जो इनका मेन रोल है स्टेम का, वो ट्रांसपोर्ट ऑफ वाटर, न्यूट्रिएंट्स और जो फूड है प्लांट में बन रहा उसकी ट्रांसपोर्ट है। ये प्लांट में मौजूद स्टेम्स का मेन रोल होता है। अगर हम स्टेम के स्ट्रक्चर को देखें तो हमें पता लगता है कि जो स्टेम का स्ट्रक्चर है इसके अंदर दो मेन स्ट्रक्चर्स मौजूद हैं, एक जाइलम और एक फ्लोइम। हमें पता है जाइलम का काम वाटर और मिनरल्स की ट्रांसपोर्ट, जबकि फ्लोइम का काम होता है कि ये जो प्लांट में फूड बन रहा है उसे ट्रांसपोर्ट कर रही होती है। हम स्टेम की जब डायग्राम देखते हैं तो हमें स्टेम का एक वो हिस्सा नजर आता है जहां पे किसी किस्म की ब्रांचेस मौजूद नहीं होती स्टेम पे, इसे हम कहते हैं इंटरनोड। और दूसरा हिस्सा वो होता है जहां पे आपको स्टेम से उसकी लेटरल ब्रांचेस निकलती नजर आ रही होती हैं। इस रीजन को हम नोड का नाम देते हैं। कुछ केसेस में हम देखते हैं कि प्लांट्स में जो स्टेम है ये मॉडिफाइड होते हैं और मॉडिफाइड होके ये डिफरेंट रोल भी प्ले कर रहे होते हैं। जैसे जो आपके पास ट्यूबर्स हैं ये आपके पास मॉडिफाइड स्टेम है, जैसे इसकी एग्जांपल में पोटैटो आते हैं। बल्ब है, ये भी आपके पास मॉडिफाइड स्टेम है, इसकी एग्जांपल आपके पास अनियन है। ये क्या कर रहे हैं, ये वहां पे न्यूट्रिएंट्स और वाटर को स्टोर कर रहे होते हैं। इसकी अहमियत कहां आती है? इसकी अहमियत वहां आती है जहां पे प्लांट्स के लिए जो कंडीशंस हैं वो एडवर्स हो जाती हैं, अनफेवरेबल हो जाता है प्लांट के लिए ग्रो करना। तो उस सिनेरियो में हम देखते हैं कि आपके पास ये जो स्टेम है ये एज ए स्टोरिंग ऑर्गन काम करता है और मेन न्यूट्रिएंट्स फूड को वहां पे एब्जॉर्ब करके प्लांट के सर्वाइवल में अपना रोल प्ले कर रहा होता है। अब इसी स्ट्रक्चर को हम एनिमेशन से दोबारा ऑब्जर्व करते हैं डिटेल के साथ, जब हमने इसे पढ़ लिया है। हम देखते हैं कि हमारे पास जो स्टेम है, जो मैंने आपको बताया इंटरनोड, और दूसरा वो जहां से ब्रांचेस निकल रही हैं वो आपके पास नोड है। मैंने भी आपको बताया कि इसको जब आप क्रॉस सेक्शन के अंदर देखते हैं तो आपको पता लगता है इसमें दो तरह के स्ट्रक्चर्स हैं। एक आपके पास बाहर की साइड पे फ्लोइम है। फ्लोइम क्या कर रही है, ये लीफ में बनने वाले फूड को प्लांट के डिफरेंट रीजन्स में ट्रांसपोर्ट कर रही है। और अंदर की तरफ हम देखते हैं हमें यहां पे जाइलम मिलती है। जाइलम का काम क्या है, ये रूट से आने वाले पानी को और उसमें डिसॉल्व मिनरल्स को ऊपर लीफ की तरफ लेकर जा रहे होते हैं, ठीक है। और अगर हम स्टेम की मॉडिफिकेशन देखें तो अभी हमने देखा कि आपके पास बाज़ सिनेरियो में जो स्टेम्स हैं वो डिफरेंट तरह से मॉडिफाई होते हैं। जैसे कि आपके पास ये देखें, पहली जो डायग्राम है ये ट्यूबर की है यानी पोटैटो। दूसरी आपके पास बल्ब की है जिसकी एग्जांपल आती है अनियन। थर्ड हम लोग आगे पढ़ेंगे आने वाले चैप्टर में, ये सकुलेंट प्लांट्स होते हैं, इसे हम वहां पे डिस्कस करेंगे। तो आइए स्टूडेंट्स, हम चलते हैं वापस अपनी स्लाइड्स की तरफ और आगे स्टेम के बाद देखते हैं कि कौन सा ऑर्गन है जो प्लांट में मौजूद है। अच्छा, अगले ऑर्गन पर जाने से पहले आपके इल्म में यह बात होनी चाहिए कि स्टेम दिखने में भी दो तरह के हो सकते हैं। एक आपके पास होते हैं जो नॉन वुडी होते हैं, जिनमें वुड लाइक स्ट्रक्चर नहीं होता। दूसरे आपके पास वुडी प्लांट्स होते हैं। आप डायग्राम देखें तो क्या आप मुझे आसानी से बता सकते हैं कि इन दोनों में से कौन से प्लांट जो हैं वो नॉन वुडी स्टेम रखते हैं और कौन से वुडी स्टेम रखते हैं? बच्चों, अगर तो आपने इसको कहा कि ये जो स्टेम है ये नॉन वुडी है तो बिल्कुल ठीक, और जो सेकंड आपके पास डायग्राम है ये असल में वुडी स्टेम की है। स्टेम भी आपके पास दो तरह के हो सकते हैं। नेक्स्ट हमारा जो ऑर्गन है वो है लीफ। हम पिछले एसएलओ के अंदर बहुत डिटेल में लीफ को पढ़ के आए हैं और यहां हमने ऑलमोस्ट वही चीजें दोबारा रिपीट करनी है, लेकिन समराइज फॉर्म के अंदर। लीफ आपके पास जब हम देखते हैं तो हमें पता लगता है ये आपके पास एक ग्रीन कलर का फ्लैट सा स्ट्रक्चर है जो स्टेम के साथ अटैच किया हुआ है। अगर आप इसका वो ब्रॉड स्ट्रक्चर देखें जो आपको नजर आ रहा है, इस ब्रॉड स्ट्रक्चर को हम ब्लेड का नाम देते हैं, और लीफ का वो हिस्सा जो इसे स्टेम के साथ जोड़ता है इसे हम पेटियोल का नाम देते हैं। अगर आप लीफ के स्ट्रक्चर को देखते हैं तो आपको पता लगता है दरमियान में एक मिड रिब आ रही होती है और इससे बहुत सारी वेन्स निकल रही होती हैं, ब्रांच कर रही होती हैं। ये जो मिड रिब और वेन है ये वो स्ट्रक्चर है जहां पे आपको वेस्कुलर टिश्यूज मिलते हैं। लीव्स करते क्या हैं? लीव्स का अगर हम रोल देखें तो सबसे अहम रोल हमने पीछे पढ़ा था कि इनके पास स्पेशल टाइप ऑफ टिश्यूज थे, मेसोफिल टिश्यूज। वो क्या कर रहे थे? इनमें फोटोसिंथेसिस करवा रहे थे। साथ ही साथ हमने देखा था कि लीफ के अंदर मौजूद स्टोमेटा जो है वो गैसेस एक्सचेंज करवा रहे थे। कार्बन डाइऑक्साइड को इनटेक किया जा रहा था और जो ऑक्सीजन थी उसको रिलीज किया जा रहा था। और साथ ही साथ हमने देखा था यहां से स्टोमेटा की मदद से जो प्लांट्स थे वो वाटर वेपर्स को भी बाहर एयर के अंदर एनवायरनमेंट में रिलीज कर रहे थे, और हम जानते हैं कि हम इस प्रोसेस को ट्रांसपायरेशन का नाम देते हैं। अब यही सारी चीज बच्चों हम एनिमेशन के अंदर भी जाके ऑब्जर्व करते हैं। जब हम लीफ का स्ट्रक्चर देखते हैं तो ये देखो, आपके पास सेंटर में एक मिड रिब आ रही है और उससे उसकी ब्रांचेस यानी वेन्स निकल रही हैं। ये आपके पास लीफ का स्ट्रक्चर है। ये जो आपके पास फ्लैट ग्रीन पोर्शन है इसे हम ब्लेड कहते हैं, और ये वाला हिस्सा जो इसको स्टेम के साथ अटैच कर रहा है that is petiole. काम क्या क्या है? नंबर वन, हमने देखा इनमें ट्रांसपायरेशन होती है। ट्रांसपायरेशन के दौरान क्या होता है? लीफ की जाइलम में जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं ये यहां से स्टोमेटा के थ्रू एयर के अंदर रिलीज कर दिए जाते हैं। इस प्रोसेस को हम ट्रांसपायरेशन बोल रहे होते हैं।
इसी के साथ हम देखते हैं कि लीफ के अंदर जो शुगर के, शुगर की फॉर्मेशन हो रही है मेसोफिल टिश्यूज में, इन्हें भी फ्लोइम की मदद से प्लांट्स के डिफरेंट रीजन्स तक ट्रांसपोर्ट किया जाता है। तो ये भी आपके पास इसका फंक्शन है। वापस आते हैं हम अपनी स्लाइड की तरफ। आगे जब हम जाते हैं तो हमें पता लगता है कि एक और बड़ा इंपॉर्टेंट ऑर्गन जो लीफ प्लांट में हो सकता है लीफ के ऊपर अटैच, वो है फ्लावर्स। फ्लावर्स क्या है बच्चों? फ्लावर्स जो है ये प्लांट का रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर होते हैं। इनका काम प्लांट्स में रिप्रोडक्शन को करवाना है। अगर हम फ्लावर का स्ट्रक्चर देखते हैं तो हमें पता लगता है फ्लावर के अंदर चार डिफरेंट तरह के स्ट्रक्चर्स हो सकते हैं। नंबर वन, आपके पास सबसे बाहर वाली साइड पे एक ग्रीन स्ट्रक्चर होता है जिसे हम सेपल्स का नाम देते हैं। सेपल क्या करते हैं? ये फ्लावर की प्रोटेक्शन कर रहे होते हैं तब जब फ्लावर अभी बर्ड में होता है, कली की शक्ल में होता है, वो खिला नहीं होता। फिर आपके पास आते हैं पेटल्स। पेटल्स आपके पास कलरफुल होते हैं और इनकी खुशबू होती है, फ्रेग्रेंट होते हैं ये। इनका मकसद क्या होता है? इनका मकसद ये होता है कि ये पोलिनेटर्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं। पोलिनेटर वो इंसेक्ट्स होते हैं, ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो प्लांट्स में मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर से मेल गैमीट को फीमेल रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर पे ट्रांसफर कर रहे होते हैं। नेक्स्ट आपके पास आता है स्टेमन। स्टेमन आपके पास मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है प्लांट का, जिसमें आप देखते हैं आपके पास स्टेमन के अंदर एंथर आता है। एंथर वो रीजन है जहां पे आपके पास पोलन ग्रेन्स बनते हैं, मेल गैमीटोफाइट्स ऑफ प्लांट्स। और इसके साथ आप देखते हैं नीचे आपके पास फिलामेंट स्ट्रक्चर होता है। ये जो दो स्ट्रक्चर्स हैं एंथर और फिलामेंट, ये मिलके आपके पास स्टेमन बना रहे होते हैं। फोर्थ आपके पास फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर आता है। जो फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है इसे हम कार्पल बोलते हैं। कार्पल का जब हम स्ट्रक्चर देखते हैं तो इसमें तीन रीजन्स होते हैं। सबसे ऊपर आपके पास स्टिग्मा, स्टिग्मा के साथ एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर आ रहा होता है स्टाइल, और नीचे आपके पास एक ब्रॉड स्ट्रक्चर है जो यहां पे आपको नजर नहीं आएगा, वो ओवरी होती है। काम क्या होते हैं? जब आपके पास पोलिनेटर्स आते हैं और वो आके पोलन ग्रेन को ट्रांसफर करते हैं फीमेल गैमेटोफाइट में, जो कि ओवरी के अंदर पड़ा हुआ है, जिसे हम एम्ब्रियो सैक का नाम देते हैं, तो आपके पास पोलिनेशन होती है। और पोलिनेशन के नतीजे में हम देखते हैं कि आपके पास सीड्स बनते हैं और सीड्स के सराउंडिंग में फ्रूट फॉर्मेशन हो रही होती है।
ये जो अब आपके पास सीड बने हैं पॉलिनेशन के नतीजे में और इनके अराउंड एक फ्रूट स्ट्रक्चर है, ये फ्रूट क्या कर रहा है, ये सीड्स को प्रोटेक्ट कर रहा है और साथ ही साथ इन्हें एक जगह से दूसरी जगह फैलाने में मदद देते हैं। फ्रूट सीड को कैसे डिस्पर्स करते हैं? जब भी आप देखते हैं आपके पास कोई भी एनिमल या बर्ड फ्रूट की तरफ अट्रैक्ट होता है और वो फ्रूट को अपने साथ कैरी करके अपने घोंसले तक लेकर जाता है, तो वो असल में फ्रूट के साथ उसमें मौजूद सीड को भी ट्रांसफर कर रहा होता है। तो वहां जब ये सीड्स वहां ड्रॉप होते हैं, बर्ड जो है, एनिमल जो है, उसने तो फ्रूट खा लिया, जो सीड है वो वहां पे ड्रॉप कर दिए जाते हैं। ये सीड फिर आप देखते हैं वहां पे ग्रो करते हैं और ग्रो करके एक कंप्लीट प्लांट बना देते हैं। तो इसलिए हम कहते हैं कि आपके पास जो फ्लावर है ये प्लांट की रिप्रोडक्शन के अंदर भी अपना रोल प्ले कर रहे होते हैं। बच्चों एनिमेशन की तरफ आते हैं और यही चीज हम एनिमेशन के थ्रू भी ऑब्जर्व करते हैं। अब एनिमेशन अगर हम देखें बच्चों, इसको अभी थोड़ा टाइम लगेगा एनिमेशन ओपन होने में। एनिमेशन में हम थ्री डी डायग्राम के थ्रू फ्लावर का स्ट्रक्चर जो है वो डिटेल से स्टडी करेंगे। अब जो इसके चार मेन स्ट्रक्चर्स हैं, सेपल्स, पेटल्स, स्टेमन्स, कार्पल्स, इन हर एक की अपनी अपनी सिग्निफिकेंस है। जो डायग्राम थी स्लाइड की वो टू, टू डी डायग्राम थी, वहां पे इतना अच्छे से ये चीज क्लियर नहीं हो रही थी। अब हम यही चीज थ्री डी डायग्राम के अंदर डिटेल में स्टडी करेंगे और देखेंगे ये स्ट्रक्चर आपको विद इन फ्लावर किस तरह से ऑर्गेनाइज किए हुए नजर आते हैं। ये देखें, ये आपके पास फ्लावर का स्ट्रक्चर है। अब नीचे की तरफ जब हम आते हैं तो हम देखते हैं कि ये जो ग्रीन पार्ट्स हैं ये आपके पास वो सेपल्स हैं जो प्लांट फ्लावर को प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं, और ऊपर की तरफ आपके पास कलरफुल पेटल्स आ जाते हैं जिनका काम पोलिनेटर्स को अट्रैक्ट करना होता है। और ये देखें, ये आपके पास इस वक्त ये जो थिन स्ट्रक्चर नजर आ रहे हैं ये आपके पास मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स हैं, और इनके ऊपर ये जो ऑरेंज कलर का स्ट्रक्चर है ये एंथर है जहां पे पोलन ग्रेन जनरेट हो रहे हैं। और इसी के साथ सेंटर में अगर आप देखें तो आपको कार्पल फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर नजर आ रहा है। अगर हम इसे कट करके देखें तो ये देखें, ये कुछ इस तरह से आपके पास सेंटर के अंदर फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है जिसमें आपके पास स्टिग्मा है, नीचे लॉन्ग ट्यूब है स्टाइल, और बिल्कुल एंड पे नीचे आपके पास ओवरी पड़ी हुई है। यहां पे आप देखते हैं इनका फीमेल गैमेटोफाइट जिसे हम एम्ब्रियो सैक कहते हैं वो पड़ा होता है। एंथर से जो पोलन ग्रेन है वो ट्रांसफर होता है और ओवरी के अंदर मौजूद एम्ब्रियो सैक के साथ फर्टिलाइज करके हमारे पास यहां पे सीड और फ्रूट फॉर्मेशन करवाता है। तो ये बच्चों आपके पास फ्लावर का थ्री डी स्ट्रक्चर था जो हमने डिटेल से देखा। वापस आते हैं अपनी स्लाइड्स के ऊपर।
नेक्स्ट आपके पास हम अपने आज के टॉपिक को कंक्लूड करते हैं, समराइज करते हैं। हमारे जो एसएलओ की डिमांड थी अगर हम देखें तो वो कंप्लीट हो रही है कि हमने देखा कि प्लांट्स के अंदर ये चार मेज, मेजर ऑर्गन्स हैं और ये डिफरेंट ऑर्गन्स आगे डिफरेंट फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं। जैसा कि आपके पास हमने देखा रूट का काम सॉइल में प्लांट को फिक्स करवाना, साथ ही साथ वाटर मिनरल्स की एब्जॉर्प्शन। ऊपर आए तो आपके पास स्टेम है। स्टेम क्या कर रहा है? ये प्लांट की बैकबोन है। पहले तो ये प्लांट के डिफरेंट स्ट्रक्चर्स को सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं इसका मेन रोल, ये ट्रांसपोर्ट कर रहा है उसमें मौजूद वाटर, मिनरल्स और फूड की। फिर आते हैं लीव्स की तरफ। लीव्स जो है फोटोसिंथेसिस करवा रहे थे, गैसेस एक्सचेंज हो रहा था और ट्रांसपायरेशन हो रही थी। ये सब चीजें हमने एनिमेशन और थ्री डी स्ट्रक्चर में बड़े अच्छे से देखी। और लास्ट पे जो अभी हमने पढ़ा वो फ्लावर्स। फ्लावर्स क्या कर रहे थे? पॉलिनेशन करवा रहे थे, मेल गैमीट का फीमेल गैमीट तक ट्रांसफर होना, और साथ ही साथ हम दे रहे थे सीड फॉर्मेशन के थ्रू ये प्लांट्स की रिप्रोडक्शन में भी अपना रोल प्ले करते थे। तो बच्चों मुझे उम्मीद है कि आज के टॉपिक में जो हमारे एसएलओ की डिमांड थी कि हमने प्लांट फिजियोलॉजी को पढ़ना है और इस दौरान देखना है कि प्लांट्स के कौन-कौन से ऑर्गन्स हैं, उनका स्ट्रक्चर क्या है और उनका रोल क्या है, वो हमने बड़े अच्छे से आज कवर किया और मुझे उम्मीद है कि आपको ये सारा लेक्चर बड़े अच्छे से याद हो चुका होगा। लास्ट में एक काम जो आपने और करना है अपने कंसेप्ट्स को ज्यादा अच्छे से मेमोराइज करने के लिए, वो ये कि आपके पास Worksheet या स्किल शीट की शक्ल में कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस दिए होंगे, आपने जाके इन्हें फिल करना है ताकि आपके कंसेप्ट जो हैं वो अच्छे से आपको मेमोराइज हो सकें। मैं उम्मीद करता हूं आज का लेक्चर आपके लिए मुफीद रहा होगा। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर के साथ। तब तक के लिए बच्चों अल्लाह हाफिज।